Hello nursing officer, welcome to my YouTube channel SP Choudhary nursing officer. Friends, आज अपन लेके आए हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट अपन ने टेस्ट सीरीज जो स्टार्ट कर रखी है, इसको सॉल्व करने वाले हैं, जो कि प्रीवियस जो है अपन अपलोड कर चुके हैं और आपने सक्सेसफुली है उसको ज्वाइन कर रखा है। तो उससे रिलेटेड आपको क्वायरी होगी वो यहाँ पे सॉल्व कर देंगे और अपन है जो लाइव इस टेस्ट सीरीज को स्टार्ट करेंगे और लाइव अपना रिजल्ट अभी आपके सामने देखने वाले हैं। तो फर्स्ट से लेकर एंड तक हमारे साथ जुड़े रहें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो please SP Chaudhary nursing officer YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लें, ताकि यहाँ डेली के वीडियो आते हैं उनकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और फ्रेंड्स, आज सुबह जो है अपन ने जो है यूट्यूब के ऊपर पोस्ट कर दिया है एक क्वेश्चन, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर देना है। अगर आप हमारे सब्सक्राइबर नहीं हैं तो आप जो है इन क्वेश्चनों का बेनिफिट आपको नहीं मिल पाएगा, क्योंकि वहाँ पे अपन इमेज बेस से जो डायरेक्ट क्वेश्चन जो अपलोड करते हैं वो ओनली सब्सक्राइबर वहाँ पे व्यू कर सकते हैं। तो आप हमें सब्सक्राइब करके हमारा जो पोस्ट बनेगा यूट्यूब का, वहाँ पे आपको अच्छे से है डेली के मॉर्निंग के अंदर क्वेश्चन अपलोड किया जाएगा, वो आपको है कमेंट बॉक्स के अंदर देना है। या तो वहाँ पे पोलिंग के हिसाब से होगा कि आपका ए ऑप्शन है तो आप ए पे पोल कर दो, या फिर आपको जो है ऑप्शन जो लिख के मेरे को कमेंट करना है, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो आएगा जब जो है उसके बारे में डिस्कशन कर लूंगा अच्छे से। ओके, तो अपन ने जो कल जो इमेज डाला था पोस्ट पे, यूट्यूब पोस्ट पे जो इमेज डाला था उसके आंसर की बात करता हूँ। क्वेश्चन ऑफ the day के क्वेश्चन की बात नहीं कर रहा फ्रेंड्स, ध्यान रखना। तो अपने यूट्यूब के अंदर कल पोस्ट डाला था, उसके अंदर इमेज डाला था, हैंड के अंदर है कुछ ऐसे पहन के रखा है, कुछ ऐसे ब्रेसलेट था है। तो फ्रेंड्स वो क्या था, तो उसका जो राइट आंसर था तो वो था व्रिस्ट स्प्लिंट। अपनी कलाई है इसका स्प्लिंट था फ्रेंड्स। वो वो क्यों लगाते हैं, जो हैंड ड्रॉप होता है, व्रिस्ट ड्रॉप होती है ना, उस कंडीशन से रिलीफ पाने के लिए लगाते हैं। जैसे अपने सुना है फुट ड्रॉप होता है, व्रिस्ट ड्रॉप होता है, तो व्रिस्ट ड्रॉप की कंडीशन को कुछ हद तक कम करने के लिए, उसके जो डेंजरस इफेक्ट होते हैं, नर्व डैमेज वगैरह होती है, उससे बचाने के लिए उसको यूज में लेते हैं। तो उसका राइट आंसर था वो व्रिस्ट व्रिस्ट स्प्लिंट था। ओके, बी राइट आंसर था। ओके फ्रेंड, तो वो हो गया पोस्ट के क्वेश्चन के बाद। अब बात कर लेते हैं कल जो अपने वीडियो डिस्कशन किया था उस वीडियो के अंदर लास्ट में आपको क्वेश्चन ऑफ the day का क्वेश्चन दिया था, उसके राइट आंसर की बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स वो क्वेश्चन था which hormone stimulate lipolysis. Friends lipolysis है वो कौन सा हार्मोन स्टिमुलेट करता है। फ्रेंड्स लिपोलाइसिस के अंदर वैसे तो बहुत सारे हार्मोन्स होते हैं, जिसके अंदर आता है एपिनेफ्रिन आता है, नॉर एपिनेफ्रिन आता है, ग्लाइकोजन आता है। तो अपने वहां पे राइट आंसर जा रहा था वो ऑप्शन ए जा रहा था, ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन राइट आंसर Glycogen is mostly responsible for stimulate the lipolysis condition. Okay friend, तो ये थे प्रीवियस अपने जो क्वेश्चन थे, कल का क्वेश्चन, अब डे का क्वेश्चन और यूट्यूब पोस्ट का जो क्वेश्चन है वो। अगर आपने हमारा प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज इस वीडियो के आइकन बटन आपको राइट साइड में ऊपर ऊपर आइकन बटन मिल जाएगा, आई का बटन, वहां पे आप क्लिक करके हैं हमारी प्लेलिस्ट ओपन कर सकते हो और वहां पे जो है और वीडियोज के आपको लिंक मिल जाएंगे लेटेस्ट जो वीडियोज हैं उनके। और आपको अगर सब वीडियोस देखने हैं तो SP Choudhary nursing officer YouTube channel को आप जो है फेसबुक पे या गूगल पे जहां भी आपको मिले वहां आप सर्च करके अपने चैनल के ऊपर जाके वीडियोस पे क्लिक करके अपने काफ़ी सारे वीडियो बना रखे हैं, उस प्रीवियस वीडियो को देख सकते हो। कोरोना के ऑलमोस्ट सब सब्जेक्ट्स के और कोरोना के वीडियो अपने जो वहाँ डिटेल से बना रखे हैं, तो आप हमारे साथ वहाँ भी जुड़ सकते हो। ओके फ्रेंड, तो अभी आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को जो है लाइक भी कर दो। ओके फ्रेंड, चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन अपने जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है इसके बारे में। तो फ्रेंड्स आप यहाँ देख सकते हो कि ये आपके सामने इंटरफेस आ रहा है स्क्रीन इसका टेस्ट सीरीज का। तो फ्रेंड्स आप ओपन करते होंगे, हम साइट अपलोड करते हैं तो ऐसा कुछ आता होगा, आपको यहाँ पे अपना नाम फिल करना होता है, यहाँ पे अपने Password और फिर स्टार्ट कर देना होता है। तो अपनी अभी जनरली आपके सामने स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये अपनी टेस्ट सीरीज है, स्टार्ट हो चुकी है। आप यहाँ पे देख सकते हो अपना नाम आ चुका है, ओके, और SP Choudhary nursing officer ये इन्होंने है यूट्यूब चैनल के जो है ये ब्रांच है और अपने जो है टेस्ट सीरीज स्टार्ट किए PGI इनके अपन सोल्व कर लेंगे। ओके, तो फ्रेंड्स ये फर्स्ट क्वेश्चन से अपने स्टार्ट हो चुके हैं। टाइम ज़्यादा नहीं लेने वाले फ्रेंड्स, थोड़ी जनरल जानकारी देना बहुत जरूरी होता है, नहीं तो आपके बारे में जो आपके दिमाग में है बहुत सारे टाइप्स की कंफ्यूजन होती है और आप कमेंट करते हो तो वहाँ पे प्रॉपर रिप्लाई नहीं मिल पाता। तो हो सकता है मैं ऐसे सोचता हूँ कि वीडियो के अंदर आप अच्छे से समझ जाओ, इसलिए वीडियो के अंदर टाइम निकाल के जो है आंसर देने की कोशिश करता हूँ। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स बात कर लेते हैं अपन फर्स्ट क्वेश्चन से। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, cleaning the bed sore has to be done for. Bed sore होता है फ्रेंड्स, डेकुबाइटिस अल्सर होता है, वो कैसे क्लीन करते हैं, किस मैनर के अंदर क्लीन करते हैं। ऑप्शन ए है outer to inner, option B है all surface at a time, option C है इनर टू आउटर और ऑप्शन डी है wound part near to the care giver first. तो फ्रेंड्स अपने जो डेकुबाइटिस अल्सर की अगर बात करते हैं, यानी बेड सोर्स की बात करते हैं, तो वो अपन कंटामिनेटेड और अनकंटामिनेटेड मानते हैं। एक सर्जिकली वुंड होता है फ्रेंड्स, उसको क्या करते हैं कि इनर साइड होती है वो कम इन्फेक्टेड मानते हैं और आउटर साइड को ज्यादा इन्फेक्टेड मानते हैं। अपन सर्जिकल वुंड की बात कर रहा हूँ, ध्यान रखना है अपन को दोनों में डिफरेंशिएट बता रहा हूँ कि बेड सोर्स को कैसे क्लीन करेंगे और सर्जिकली वुंड है कोई ऑपरेशन हुआ है उसको कैसे क्लीन करेंगे। तो सर्जिकली वुंड होता है वो तो बीच की साइड से होता है, वो मोर कंटामिनेटेड होता है, और, और जो बेड सोर्स का जो वुंड होता है वो क्या करता है, साइड से चारों तरफ से तो होता है लेस कंटामिनेटेड और इन जो अंदर की साइड होती है वहां से होता है मोर कंटामिनेटेड। बेड सोर और जो सर्जिकल वुंड है उसका जो है वो अलग अलग अपोजिट होता है दूसरे के। बेड सोर बीच में से जो होता है वो हाईली कंटामिनेटेड होता है और सर्जिकली वुंड है वो बीच में से है लेस कंटामिनेटेड होता है। तो अपन मान के चलो सर्जिकली वुंड की केयर कर रहे हैं तो अपन ने सुनते हैं कि फ्रेंड्स आईज को भी less contaminated to high contaminated upon clean करते हैं। तो सर्जिकली वुंड को अगर क्लीन करेंगे, इस वुंड को अगर क्लीन करेंगे तो कैसे करेंगे, इसको करेंगे फ्रेंड्स इनर टू आउटर, इस रोटेशन के अंदर ऐसे अपन क्लीन करेंगे। अभी आपको दिखा देता हूँ। सर्जिकली वुंड को अपन करेंगे बीच से लेके ऐसे रोटेशन के अंदर अपन है क्लीन करते हैं। और बेड सोर्स में क्या होता है, बेड सोर्स होता है इसके अंदर क्या होता है, आउटर जो साइड होती है बेड सोर की, आउटर जो कवरिंग लाइनिंग होती है वो मोर कंटामिनेटेड ना होके लेस कंटामिनेटेड होती है और बीच की जो साइड होती है वो मोर कंटामिनेटेड होती है। तो बीच से अपन क्लीन करना स्टार्ट नहीं करेंगे, इसके अंदर स्टार्ट करेंगे, आउटर टू इनर जो है क्लीन करते हैं। इस रोटेशन के अंदर जो है बेड सोर को क्लीन करते हैं। तो इसका राइट आंसर जा रहा है फ्रेंड्स, आपको सामने को दिख रहा है outer to inner, outer side से है रोटेट करते करते इनर साइड की तरफ जो है अपने को इसको क्लीन करना है। ओके फ्रेंड्स, तो ये था फर्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स ये ध्यान रखना है आपको, क्लिक करते टाइम है अपन ए पे कर रहे हैं तो स्क्रॉल करेंगे उस टाइम ये चेंज ना हो ऑप्शन, ये अपने को ध्यान रखना, नहीं तो अपना स्कोर जो है बिल्कुल से बिगड़ जाएगा। बात कर लेता हूँ फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सेकंड की। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सेकंड है primary immune response, the correct statement is. Primary immune response से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट राइट है? ऑप्शन ए इन्वॉल्व आईजीजी, ऑप्शन बी है antibody produce cell memory B cells, option C है स्लो एंड स्लेजिस और ऑप्शन डी है नो लैग पीरियड। तो फ्रेंड्स इससे रिलेटेड करेक्ट स्टेटमेंट जाता है वो जाता है स्लो एंड स्लेजिस, ये इसका राइट आंसर जाता है प्राइमरी इम्यून रिस्पॉन्स से related. Okay, option C is right answer. बात कर लेता हूँ फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थ्री की। Which is the correct one theory of emotions. Emotions की से रिलेटेड कौन सी जो है करेक्ट थ्योरी है किसने दी थी? ऑप्शन ए है Cannon Bard theory, option C है मैक्स सिलेंड थ्योरी और ऑप्शन सी है फ्रूड थ्योरी और ऑप्शन डी है इरेक्शन थ्योरी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स राइट आंसर की अगर बात करते हैं तो थ्योरी जो होती है इमोशन से रिलेटेड वो दी थी कैनन बार्ड थ्योरी ने। Option A is right answer. Cannon Bard theory है ये इमोशन से रिलेटेड होती है। बात कर लेते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फोर की। Serial HCG test use to diagnosis the following condition. Serial HCG test है किसको डायग्नोस करने के लिए अपन मोस्टली यूज में लेते हैं? ऑप्शन ए है सर्वाइकल कैंसर, ऑप्शन बी है cervical vagina, carcinoma of vagina sorry, और कार्सिनोमा ऑफ सर्विक्स था फर्स्ट में और सेकंड में कार्सिनोमा ऑफ वेजाइना था, और ऑप्शन सी है कोरियो कार्सिनोमा और ऑप्शन डी है कार्सिनोमा ऑफ इंडोमेट्रियम। तो फ्रेंड्स कोरियो कार्सिनोमा होता है, इसको फाइंड आउट करने के लिए जो है serial HCG test mostly perform किया जाता है। Option C is right answer.
आशा करते हैं फ्रेंड्स आपको सबको समझ आ रहा होगा। प्लीज वीडियो को है लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि जितने फ्रेंड्स व्यूअर्स आते हैं उतने लाइक नहीं आ पा रहे हैं। उससे फ्रेंड्स मोटिवेशन मिलता है कि हाँ मेरे वीडियो जो है बंदे देख रहे हैं तो उनको अच्छा लग रहा है, तो लाइक मिल रहा है, तो मैं इससे भी अच्छा वीडियो लेके आने की कोशिश करता हूँ। प्लीज ओके, चलिए बात कर लेते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फाइव की। Tissue in histopathology are carried out in. Friend tissue histopathology के अंदर जो टिश्यूज होते हैं वो किसके कैरिड आउट करते हैं, किसके अंदर रखते हैं? ऑप्शन ए है ten percent buffered formation, option B है टू परसेंट ग्लूटरियाल्डिहाइड, ऑप्शन सी है केमीफैक्सेटिव और ऑप्शन डी है नॉर्मल सेलाइन। तो फ्रेंड्स इसको राइट आंसर की बात करते हैं, जो टिश्यू हिस्टोपैथोलॉजी होती है उसको कैरिड आउट किया जाता है टेन परसेंट जो बफर्ड होता है फॉर्मेशन होता है उसके अंदर राइट आंसर जाता है, option A is right answer. बात कर लेता हूँ फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सिक्स की। Thinking is also referred as, thinking होता है सोचना होता है, वो किसके अंडर आता है? ऑप्शन ए है इमोशंस, ऑप्शन बी है सॉरी ऑप्शन ए है मोटिवेशन, ऑप्शन बी है इमोशंस, ऑप्शन सी है कॉग्निशन और ऑप्शन डी है परसेप्शन। तो कॉग्निशन के अंदर आता है फ्रेंड्स थिंकिंग, थिंकिंग को कॉग्निशन के अंदर में uh, अपने इंक्लूड करते हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। Who has classified type A and type B personality. Personality के तो टाइप्स होते हैं फ्रेंड्स ए और बी, इसको किसने क्लासीफाई किया था? ऑप्शन ए है एलपॉट, ऑप्शन बी है हेंस आइसेच और ऑप्शन सी है कार्ल जंग और ऑप्शन डी है सेल्डन। तो फ्रेंड्स कार्ल जंग है, इसने जो है पर्सनैलिटी को क्लासिफाइड किया था दो टाइप्स के अंदर, पर्सनैलिटी टाइप्स जो होता है ए और पर्सनैलिटी टाइप्स होता है बी। ओके, बात कर लेता हूं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर एट की। Glycosuria occur when the venous blood glucose excess. Friends glycosuria क्या होता है? ब्लड के अंदर सॉरी यूरिन के अंदर ग्लूकोज आ रहा है, ग्लूकोज की प्रेजेंट में है मात्रा में, कुछ मात्रा में ग्लूकोज प्रेजेंट है यूरिन के अंदर, उसको बोलते हैं ग्लाइकोसूरिया। तो अगर कितनी मात्रा ब्लड के अंदर ज्यादा हो जाती है, कितने से ज्यादा हो जाती है, तब ये कंडीशन देखने को मिलती है कि यूरिन के अंदर अपने ग्लूकोज प्रेजेंट होता है। ऑप्शन ए है 140 टू 150 mg पर डीएल, ऑप्शन बी है 150 टू 160 mg पर डीएल, ऑप्शन सी है 170 टू 180 mg पर डीएल और ऑप्शन डी है 160 टू 170 mg पर डीएल। तो फ्रेंड्स मैं राइट आंसर की यहाँ पे बात करता हूं तो वो इसका राइट आंसर जाता है, वो जाता है option D is right answer. 160 to 170 mg पर डीएल होता है। इसके अंदर जो है मोस्टली इतनी अगर इससे अबो हो जाता है ग्लूकोज ब्लड के अंदर तो अपने ग्लाइकोसूरिया मोस्टली देखने को मिल सकता है। Option D is right answer. इसमें थोड़ा बहुत वेरिएशन आपको मिल सकता है फ्रेंड्स, बाकी आपको है 160 से 170 एवरेज, इसको यही ध्यान रखना है। ओके, बात कर ले फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर नाइन की।
A teaspoon in M L. Friends एक टी स्पून है, इसके अंदर कितना एम एल होता है? ऑप्शन ए है वन एम एल, ऑप्शन बी है टेन एम एल, ऑप्शन सी है एट एम एल और ऑप्शन डी है फाइव एम एल। तो फ्रेंड्स एक टी स्पून होता है उसके अंदर फाइव एम एल होता है, एक टेबल स्पून होता है, टेबल स्पून होता है उसके अंदर फिफ्टीन एम एल होता है। ओके, ये आपने को ध्यान रखना है। टेबल स्पून और टी स्पून के अंदर टेबल बड़ी होती है तो ज्यादा एम एल होता है, टी स्पून जो होती है छोटा होता है तो फाइव एम एल जाता है। ओके, बात कर लेता हूँ फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टेन की। Identify the isotonic fluid among the following. जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से आइसोटोनिक फ्लूइड कौन सा है? ऑप्शन ए है zero point nine percent N S, option B है फाइव परसेंट डेक्सट्रोज, ऑप्शन डी है all of these, all of the above और ऑप्शन अपने डी है आर एल। तो फ्रेंड्स ये राइट आंसर की मैं बात कर लेता हूँ, वो जाता है all of the above. Friends ये क्या होता है अभी आपको थोड़ा बताते हैं। एन एस होता है ये आइसोटोनिक के अंदर आता है, आर एल भी आइसोटोनिक के अंदर आता है। अगर डी फाइव परसेंट के साथ वाटर अगर मिला रहे हैं तो भी आइसोटोनिक के अंदर आता है। ध्यान रखना है, ये थोड़ा सोचना आप जो है ध्यान रखना है इस पे। फाइव परसेंट डेक्सट्रोज प्लस वाटर है तो आइसोटोनिक के अंदर आएगा और five percent dextrose plus normal saline है ये हाइपरटोनिक के अंदर आएगा। इतना ध्यान रखना है। फाइव परसेंट डेक्सट्रोज और वाटर है तो आइसोटोनिक के अंदर ही आएगा और five percent dextrose plus N S है तो हाइपरटोनिक के अंदर आता है। ओके, बात कर लेता हूं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर इलेवन की। Which of the following is not the typical features of kwashiorkor? Kwashiorkor के टिपिकल फीचर्स के अंदर कौन सा इंक्लूड नहीं किया गया है? ऑप्शन ए है मसल्स वास्टिंग, ऑप्शन बी है severe loss of subcutaneous fat, option C है अनयूजुअली गुड एपेटाइट्स और ऑप्शन डी है मून लाइक फेस। तो फ्रेंड्स यहाँ राइट आंसर की पहले बात करता हूँ, वो जाता है मून लाइक फेस। अभी आपके दिमाग में आ रहा होगा फ्रेंड्स, कमेंट आया था कि फ्रेंड्स मसल्स वास्टिंग है ये क्या मेरास्मस में देखने को मिलती है, क्वाशियोरकोर के अंदर नहीं मिलती। तो फ्रेंड्स यहाँ मून लाइक फेस भी तो बिल्कुल से देखने को नहीं मिलता। क्वाशियोरकोर के अंदर होता क्या है, पर्सन का जो एब्डोमेन है वो साइज बहुत बड़ा हो जाता है, लेग और और जो बॉडी पार्ट्स होते हैं वो बिल्कुल से ऐसे बिल्कुल से ना के बराबर लगते हैं। तो वो वास्टिंग, मसल्स वास्टिंग वहां पे अपना थोड़ा बहुत इसको काउंट कर सकते हैं। बाकी क्वेश्चन के हिसाब से अपना मून लाइक फेस जो है इसको प्रायोरिटी देने के मान लो या कैसे भी मान लो, वो इसका राइट आंसर जाएगा। मसल्स फास्टिंग इसका राइट आंसर नहीं जाएगा क्योंकि कंपेरिजन के अंदर है मसल्स फास्टिंग भी इसमें थोड़ा देखने को मिल सकता है। ओके, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। In a situation in which a person is faced with demand from two or more roles. Friends एक सिचुएशन है, इनके पर्सन जो है टू और टू से ज्यादा जो है रोल अदा कर रहा है, रोल प्ले कर रहा है, उसको क्या बोलते हैं? ऑप्शन ए है रोल डिस्टेंस, ऑप्शन बी है रोल प्लेइंग, ऑप्शन सी है रोल सेट और ऑप्शन डी है रोल कॉन्फ्लिक्ट। तो रोल रोल कॉन्फ्लिक्ट होता है, इसके अंदर टू और मोर जो है रोल परफॉर्म कर सकता है। Option D is right answer. बात कर लेता हूँ फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्टी की। Endemic fluorosis occur when fluorine fluorine present in water. Water के अंदर कितने एमजी फ्लू फ्लूरिन होता है जो इंडेमिक फ्लोरोसिस कोज करवा देता है? ऑप्शन ए है two to five M G per litre, option B है four to six M G per litre, option C है three to five M G per litre, option D है seven to eight M G per per litre. तो friends three to five M G per litre से अगर ज़्यादा फ्लोरीन हो जाता है बॉडी अपने वाटर के अंदर तो इंडेमिक फ्लोरोसिस अपने कॉज करवा सकता है। Option C is right answer. बात कर लेता हूँ फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फोर की। If the ectomorphic personality body types which is the correct. Friends ectomorphic types की पर्सनैलिटी होती है उसके अंदर पर्सन के अंदर है किस टाइप्स का अपने को बॉडी टाइप्स देखने को मिलता है। ऑप्शन ए है large viscera soft body, option B है स्ट्रॉन्ग मसल्स, ऑप्शन सी है सोशलाइज और ऑप्शन डी है tall thin and fragile. Tall thin and fragile types की जो बॉडी टाइप पार्ट होता है वो इक्टोमॉर्फिक पर्सनैलिटी के अंदर मोस्टली देखने को मिलता है। Option D is right answer. Okay friends, चलिए बात कर लेते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। How much extra kilocalorie of energy is required for in a lactating mother for zero to six month of nursing the child. Friends extra जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है उसको एक्स्ट्रा कितनी किलो किलो कैलोरी है उसकी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। ऑप्शन ए है plus thirty fifty three fifty kilo calorie, option B है plus five fifteen kilo calorie और ऑप्शन सी है plus six six fifty kilo calorie और ऑप्शन डी है plus seven fifty kilo calorie. तो फ्रेंड्स अपने जनरली तो देखते हैं वो जाता है option B is right answer, plus five fifty होता है ये किलो कैलोरी रिक्वायरमेंट होती है एक्स्ट्रा उसको प्रोवाइड करवाते हैं। नॉर्मल हेल्थी वुमेन लेती है विदाउट प्रेगनेंसी, उस से के अंदर जो है प्लस 550 किलो कैलोरी एक्स्ट्रा जो है इन्वॉल्व करके प्रेग्नेंट वुमेन को अपन प्रोवाइड करते हैं। Option B is right answer. बात कर लेता हूँ फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की। Jaggery is rich in, jaggery यानी गुड़, गुड़ है उसको किसका मोस्टली उसमें इन्वॉल्व होता है, किसके क्या उसमें सबसे ज्यादा पाया जाता है। ऑप्शन ए है कैल्शियम, ऑप्शन बी है विटामिन सी, ऑप्शन सी है फोलिक एसिड और ऑप्शन डी है आयरन। आयरन फ्रेंड्स गुड़ के अंदर सबसे ज्यादा पाया जाता है, जैगरी के अंदर सबसे ऑलमोस्ट मैक्सिमम अमाउंट के अंदर जो पाया जाता है वो आयरन पाया जाता है। बात कर लेते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की। Which condition is responsible for inspiration, तो कौन सी कंडीशन है वो रिस्पॉन्सिबल होती है इंस्पायरेशन के लिए, जो इनहेल करते हैं एयर को वो। Option A dilation of intercostal muscles, option B है कॉन्ट्रैक्शन कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम और ऑप्शन सी है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ इंटरकोस्टल मसल्स और ऑप्शन डी है बोथ बी एंड सी। तो friends both B and C इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। कैसे? क्योंकि फ्रेंड्स इंस्पायर्ड करते हैं ना तो डायफ्राम का कॉन्ट्रैक्शन होता है और इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स होती है उसका कॉन्ट्रैक्शन होने की वजह से वो तो क्या करती है आउटवर्ड साइड। अभी आपको थोड़ा और बता देता हूँ, जैसे contraction of diaphragm, diaphragm friends ये लंग्स होते हैं, इसके नीचे डायफ्राम होता है या तो ये क्या करता है, बिलो होता है, बिलो होता है तो लंग्स को प्रॉपर स्पेस मिल जाता है, वो डायलेट यहाँ से फैल जाते हैं। ओके, एक एक क्वेरी होगी, ये ये वाला सोल्व हो गया। अब बात कर लेते हैं contraction of intercostal muscles. Intercostal muscles क्या होती है, ये लंग्स होते हैं, इसके सराउंडिंग जो मसल्स होती है ऐसे, तो ये क्या करती है, ऐसे कॉन्ट्रैक्शन होगी ना दोनों साइड से, तो या ऐसे कॉन्ट्रैक्शन होगी दोनों साइड से, तो इनका स्पेस है एंटीरियरली पोस्टीरियरली बढ़ जाएगा, तो इसके लिए ये भी रिस्पॉन्सिबल होती है इंस्पायरेशन के लिए, both B and C, contraction of diaphragm और contraction of intercostal muscles. Option B is right answer. बात कर लेता हूँ फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 18 की। If the smoky brown colour urine suggest the presence of in urine, friends smoky brown colour का यूरिन आ रहा है तो उसके अंदर क्या प्रेजेंट हो सकता है? ऑप्शन ए है बाइल पिगमेंट, ऑप्शन बी है small amount of blood, option C है ब्लड पिगमेंट और ऑप्शन डी है हाई लेवल ऑफ प्रोटीन। तो फ्रेंड्स ब्लड पिगमेंट अगर ब्लड यूरिन के अंदर प्रेजेंट है तो वो स्मोकी ब्राउन कलर का जो है प्रेजेंट अपने को देखने को मिलता है, तो answer C is right answer. बात कर लेता हूँ फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 19 की। Which of the following term culture diffusion which is the correct one. Culture diffusion term है उससे रिलेटेड करेक्ट सही कौन सा है? Spreading of culture attribution through different culture group, option B है immigrants come to acute accept culture, option C है विल्सन विलियम एफ ओगबर्न और ऑप्शन डी है सोशलाइजेशन। तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करते हैं, वो जाता है option A is right answer, spreading of culture attribute through different culture group, ये जाता है कल्चर डिफ्यूजन से रिलेटेड है, वो राइट आंसर है। ओके, बात कर लेते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की। Profound mentally retardation when IQ level, profoundly mental retardation यानी एक्सेसिव जितना रिटार्डेशन हो सकता है मेंटली रूप से, वो कौन सी रेंज होती है उसकी? ऑप्शन ए है thirty five to forty nine, option B है fifty two to seventy, option C है बिलो ट्वेंटी और ऑप्शन डी है ट्वेंटी टू थर्टी फोर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर की बात करता हूँ, हो जाता है बिलो ट्वेंटी अगर हो जाता है तो प्रोफाउंड के अंदर वो आ जाता है, और नॉर्मल होता है वो सेवेंटी तक होता है, सेवेंटी से बिलो होता है तो mentally retardation mild moderate severe profound, ये अलग अलग जो है इसको डिवाइड किया जाता है। तो फ्रेंड्स अपनी ये टेस्ट सीरीज है सक्सेसफुली आपके सामने है, ऑनलाइन सोल्व किया है, तो अभी आपको अपन है सबमिट करके देख लेते हैं इसमें क्या क्वेरी रहती है। तो फ्रेंड्स ऐसे करके आपने सबमिट किया होगा तो अपना रिजल्ट यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड्स, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आया, यानी अपना ऑलमोस्ट जो था सो सब राइट था। पंद्रह मिनट अट्ठावन सेकंड के अपने टेस्ट सीरीज को सोल्व किया है। टेस्ट सीरीज सोल्व करने वाले का नाम यहाँ आता है friends SP Choudhary nursing officer, और ये अपना टेस्ट सीरीज का जो है यहाँ पे दे रखा है कि SP Choudhary nursing officer इन्होंने टेस्ट कंडक्ट करवाया है। एमएससी PGI और Staff Nurse AIIMS CHO के लिए मोस्टली अपने हेल्पफुल रहने वाला है। यहाँ दे रखा है आपको congratulation you are passed SP Chaudhary nursing officer YouTube channel. अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हो तो यूट्यूब चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें, वहाँ पे डेली के जो वीडियो आते हैं उनका बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट होने वाला है। और फ्री ऑफ कॉस्ट ऑनलाइन जो टेस्ट सीरीज अपन कंडक्ट करवाते हैं उनकी इन्फॉर्मेशन पूरी की पूरी आपको जो है यूट्यूब चैनल पर मिल जाती है।
और यूट्यूब चैनल के ऊपर जो पोस्ट करते हैं उसका क्वेश्चन डेली को आपको अपन जो अपलोड करते हैं एक बेस्ट सा क्वेश्चन लेके वो वहाँ पे अपलोड करते हैं और उसी दिन का शाम को या नेक्स्ट डे का जो वीडियो बनता है उसके अंदर उसको अच्छे से रैशनल के साथ अपन सोल्व भी करते हैं। तो अपने को ऑलमोस्ट कैसे भी करके बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है क्वेश्चनों का, क्योंकि सितंबर के अंदर AIIMS दिल्ली आ रहा है और CHO है, SGPGI है, वैकेंसियाँ काफ़ी ज़्यादा आने वाली है। अपने को तैयारी जो है प्रॉपर रखनी बहुत जरूरी है। ओके फ्रेंड, तो ये था आज का वीडियो। कैसा लगा वीडियो आपको कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताना है। Thank you, good bye, best of luck.